नाइट मैचेस दिलचस्प होते हैं एक बढ़िया मैच देखने को मिल सकता है आज पिछ हार दिख रही है आज बाउंसर्स का अच्छा इस्तमाल करना चाहेंगे गेंबाज दोनों टीमों के कप्तार और मैच रेफरी मैदान में टॉस के साथ तयार है ये हैं दोनों टीम्स के खिलाडी जो आज मैदान में उतरेंगे एक दूसरे के साथ पिड़ेंगे नई गेंद के साथ दोनों अमपायस पिछ की और बढ़ते हुए फिल्डिंग टीम आज पूरे जोश में दिख रही है दो सलामी बल्ले बाज पिछ की और बढ़ते हुए तेज गेंद बाज को लाया गया है अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए बल्ले बाज तयार अबामे गेंद क्या शुरुआत दिलाई है गेंद बाज ने अपनी टीम को पहली गेंद पे चलता किया बल्ले बाज को मायूस होंगे बल्ले बाज क्योंकि उनकी पारी में लग चुका है पून विराम सका रात्मक फील्ड सजाई है कप्तान ने अच्छी कप्तानी पूरी तरह से चूप गए बल्ले बाज आउटस्टैंडिंग गेंद बाज गेंद बाज अच्छी लाइन लेंद पे गेंद डाल रहे हैं क्या ये विकेड लेने में सफल होंगे चलो देखते हैं कनेक्ट ही नहीं कर पाए शानदार गेंद अप्तान ने बड़ी आउफ फील्ड लगाई है और गेंद बाज भी फील्ड के अनुसार ही गेंद बाजी कर रहे हैं बहदरीन शॉट लेंद को जल्दी से पड़ा और खूबसूरत चौका जड़ा बैट पर लगते ही मानों बाउंडरी लिखी हुई थी इस पर और ये हवाई फायर और दर्शकों को किया है फील्डर्स में तबदी इस खिलाडी के पास ताकत भी है और नजाकत भी इस पिछ पर एक धीमी गती की गेंद जरूर आजमानी चाहिए गैप में खेला और एक रंचुरा लिया तेज गेंद बास को लाया गया है मुश्किल गेंद थी बल्ले बास समझी नहीं पाए इस गेंद को यकीनन बल्ले बास को मुश्किल समय दे रहे हैं ये गेंद बास सुन्दर शॉक गैप में सीधा चार रंच के लिए खेलने की कोशिश लेकिन चूके बड़िया गेंद बाजी बल्ले बास जरूर पिछली गेंद भुला कर अगली गेंद पर ध्यान लगाना चाहेंगे बहदरीन शॉट लेंद को जल्दी से पड़ा और खूबसूर चौक का जड़ा आत्म विश्वास से भरा शॉट था ये मिलेंगे पूरे चार रन्स आत्म विश्वास और बढ़ेगा इस शॉट से गलस शॉट सेलेक्शन भागे शाली रहे कि बल्ले का किनारा नहीं लगा कप्तान ने बड़िया फील्ड लगाई है और गेंदबाज भी फील्ड के अनुसार ही गेंदबाजी कर रहे हैं गैप में खेला और एक रंचुरा लिया ये थ्रो विकेट से बहुत दूर थी पूरी तरह से चूप गए बल्ले बाज आउटस्टैंडिंग गेंदबाजी यकीनन बल्ले बाज को मुश्किल समय दे रहे हैं ये गेंदबाज और ये बल्ले का किनारा लगा पर बल्ले बाज बचे खूबजूर थ्रो पिल्कुल स्टम्स के उपर लॉंग लेक पे फील्डर लगाया है शायद शॉट अफ लेंद गेंद देखने को मिल सकती है सपर्दस्ट गेंदबाजी असान नहीं है ऐसी गेंदों को खेलना कप्तान ने बड़ी आफ फील्ड लगाई है और गेंदबाज भी फील्ड के अनुसार ही गेंदबाजी कर रहे हैं अच्छे अंदाज में पिक किया शॉट को और गेंद को पहुचा दिया स्टैंड में स्टैंड एंड डिलिवर आमंतरन को किया था स्वीकार और गेंद को भेजा बाउंडरी पार सपरदस्ट केंदबाजी असान नहीं है ऐसी गेंदो को खेंदना बनले बाज जरूर पिछली गेंद भुलाकर अगली गेंद पर ध्यान लगाना चाहेंगे अच्छी गेंद लेकिन बनले बाज ने इसको खेलना जरूरी नहीं समझा गुड लीव देखना दिल्चस्प होगा कि अगली गेंद कहां डालेंगे गेंद बाज प्लेस कर दिया है गैप में और रन्स मिलेंगे यहाँ पर अच्छा त्रो फील्डर का तेज और बिल्कुल ठिकाने पर मिल गई विकेट वाह किस तेजी के साथ कैच पकड़ा है खिलाडी ने ऐसा लगा मानो बिजली की रफ्तार है इनके पास बहतर पारी की अपेक्षा थी आज पर निराशा लगी हाथ ऐसी कैचेज ना सिर्फ आपको मैचेज जितवाती हैं बलकि मुश्किल परिस्थितियों में टीम का मनोबल भी बढ़ाती है सटीक लाइन और लेंग यकीनन बल्ले बाज को मुश्किल समय दे रहे हैं ये गेंद बाज शौट पन नियंतरन बिल्कुल नहीं रख पाए इस पार शानदार पिकें थ्रो और ये रन आउट होंगे बड़ी सफलता पूरी टीम उच्साइथ होगी इस विकेट के बाद मायूस होंगे बल्ले बाज क्योंकि उनकी पारी में लग चुका है पून विराम इसे कहते हैं टाइट फिल्डिंग चीते ये रखतार है इनके पास बल्ले बाज के लिए कोई भी आसान रन अवेलेबल नहीं है मज़ा आता है ऐसी फिल्डिंग देखकर बल्ले बाज बिलकुल कमफरडेबल नहीं दिखे इस गेंद पर पड़ी आगेंद बाजी झाल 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 झाल